सो हे my beautiful सखियों, ये रही आपकी सखी की आउटफिट, Karwa Chauth आउटफिट। सबसे पहले तो यहाँ ध्यान दिया जाए, आपकी सखी ने, आपकी बहन ने बिल्कुल अपने टेस्ट से परे जाके 5 फीट लंबा एक झुमका लिया है। खाला जान को बहुत पसंद है तो कुछ तो बनता है, क्यों खाला जान? खाला जान कैसा लगा बताना ज़रूर। और अब देखो आउटफिट कहाँ से लिया, क्यों लिया, कब लिया, सब बता दूंगी इस Vlog में, छोड़ देना, बस जल्दी जल्दी शूट कर रही हूँ अपनी सखियों के लिए। तो ये रहा, और ये रहा इसका दुपट्टा, ये रहा इसका दुपट्टा सखियों, और बहुत ही प्रिटी एंड हल्का दुपट्टा है, ज़रूरत ही नहीं है इसको हैवी करने की। एंड इस पे है ये इस तरह से काम किया गया है और आउटफिट बहुत प्यारा है, आप सब देख सकते हो। दिखा देती हूँ, इसके अंदर एक लाइनिंग भी है कॉटन की और प्लाजो है इसके अंदर नीचे। तो ये है मेरा आउटफिट। अब ये देखो पति राहुल भाई इतना अच्छा मेरा शूट कर रहा था और अचानक से ना अनूप ये बांसुरी बजाते हुए आ गए। मतलब मैं बोल रही थी और वो इतनी तेज से पड़ी, मुझे गुस्सा आया, फिर मैंने डांट दिया सखियों। फिर गुस्सा नहीं आता, पूरा शूट खराब हो जाता है यार, कौन सुनना चाहता है ऐसे पी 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 करते हुए, बताओ। मैंने डांट दिया, गुस्सा आ रहा था मेरे को बहुत तेज। सुबह से ये लोग ऐसे बिजी है ना, मतलब खाना भी नहीं खा रहे। मैं दिया बना के ऐसे फ़ोन पे लगे थे, ऐसे खा रहे थे। समझ सकती हूँ यार, पोस्टर रिलीज़ हुआ ना, अब क्या है ना, हर एक चीज़ मोबाइल से ही हो रही है, क्योंकि कोरोना के बाद बहुत सा सिनेरियो चेंज हो चुका है, बहुत सी चीज़ें बदल गई है। तो इंटरव्यूज़ वगैरह हर एक चीज़ सिर्फ इस पे ही होते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया में हमारा पोस्टर आया एंड ट्रेंडिंग, ट्विटर पे ट्रेंडिंग कर रहा था हमारा, कभी 5 में आ रहा था, कभी 8 में आ रहा था, कभी 3 में आ रहा था, ऐसे ऐसे करके ट्विटर में ट्रेंड कर रहा था हमारा पोस्टर। तो जी सखियों, मेरी तो आँख ही लग गई थी ऐसे लेटे लेटे सोफे में, बस मोबाइल देखते देखते <clears throat> सो गई थी। एंड आज ना ये बनाया था इन लोगों के लिए, नमकीन सेवई बना दी थी क्योंकि इन लोगों को खाने नहीं है। यहाँ पे आके सूट का असली कलर दिख रहा है ना, तो ये इसका रियल कलर, बिल्कुल ओरिजिनल यही कलर है इसका जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे। और यहाँ पे ना मैंने पाव भाजी के लिए सारी वेजिटेबल्स को उबाल लिया है।
तो यहाँ पे मैंने ली है एक बड़ी सी कढ़ाई, ज़्यादा बड़ी लेनी ज़रूरी है क्योंकि ज़्यादा बनता है ना, तो इसलिए थोड़ा सा सनफ्लावर ऑयल में हाफ मक्खन और कोई जीरा वीरा कुछ नहीं डालना है। सीधे मैंने अपना प्याज जो दरदरा मिक्सी में मैंने ग्राइंड किया था वो डाला है। आप चाहो तो कद्दूकस कर सकते हो और आप चाहो तो बिल्कुल बारीक बारीक कट करके भी डाल सकते हो। और ये देखो साथ ही डाल देनी है आपने शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को 2 मिनट भूनने के बाद आपने तुरंत डाल देना है लहसुन अदरक हरी मिर्च का दरदरा मिक्सी में पीसा हुआ पेस्ट है मेरा। आप चाहे तो उसमें जो उखली होती है उसमें भी कर सकते हो, लेकिन दरदरा चाहिए थोड़ा सा। अब ये देखो मैंने 2 से 3 मिनट इसको भूना है खूब अच्छे से, जब तक कि मसालों ने ऑयल नहीं छोड़ दिया। जब ऑयल छोड़ देगा तब आपने इसमें टमाटो ऐड करने हैं। एंड आप देख सकते हैं कि 2 से 3 मिनट भूनने के बाद भी वो जला नहीं है क्योंकि कंटिन्यू उसको चलाया है। यहाँ पे है मेरी वेजीज तैयार।
वेजिटेबल आप अपने हिसाब से ले लेना जो भी आपको चाहिए। और यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च और मैं अपनी जो रेगुलर लाल मिर्च होती है तेज वाली वो भी डाल रही हूँ। तो मेरे पास दो हैं इसलिए मैं डाल रही हूँ, आप कोई सी भी लाल मिर्च डालें तो ध्यान रखना कि हरी मिर्च भी डाली है। थोड़ा सा धनिया पाउडर एंड यहाँ शायद मैंने हल्दी नहीं डाली, पता नहीं क्यों, मुझे ध्यान नहीं है। और फिर मैंने अपना डाल दिया है MDH का पाव भाजी मसाला। मुझे MDH के मसाले बहुत ज़्यादा पसंद हैं, बाकी एवरेस्ट के मुझे इतना पसंद नहीं आया था, पिछली बार मैंने वही यूज़ किया था। मसाला जो पाव भाजी का आप डालोगे वो थोड़ा थोड़ा करके डालना, जैसे ज़्यादा एक बार में डाल दोगे तो सब्जी ख़राब हो सकती है, लेकिन आप थोड़ा मसाला भून भून के ही देखो, जैसे मुझे यहाँ पे कम लगेगा तो मैं और ऐड कर रही हूँ। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ना तो ऑप्शन रहता है कि हम सब्जी को ठीक तरह से बना रहे हैं और मसाला ज़्यादा नहीं पड़ेगा। अब इस मसाले को तब तक भूनना है जब तक ये ऑयल ना छोड़ दे अपना बहुत अच्छे से। तो यही है मसाला मेन, सब्जी तो आपकी समझ लो आप उसमें उतना जान नहीं है, इस मसाले में ही जान है। तो अब इसको ढक देना मसाले को थोड़ी देर, तो ये देखो ये ऑयल छोड़ देता है। देखो कितने अच्छे से सारा ऑयल हमें दिख रहा है ना। तो सब्जी में मैंने क्या लिया था, मैंने लिया था सीताफल, फूल गोभी, पत्ता गोभी, आलू, एक चुकन, वो क्या होता है रेड वाला, वही जो होता है जो हम सैलेड में खाते हैं वो, और बीन्स। तो ये सब सब्जियां जो भी पाव भाजी में डलती है आप डाल लेना। उनको मैंने एक जीरे का तड़का लगा के एक चम्मच पाव भाजी और नमक डाल के उबाल लिया था और कुछ भी नहीं किया था। थोड़ी सी हल्दी हाँ उसमें डाली थी, बस उसको उबाल लिया था और कुछ उसमें ऐड नहीं किया था। अब ये है ना हमारा ये वाला मसाला बहुत ज़बरदस्त होता है। बस उसमें पाव भाजी वो थोड़ी सी मैंने आधी मिक्सी में हल्की सी एक बार घुमा ली थी और आधा को मैंने ऐसे ही रहने दिया था। तो आप देखना टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसको आपको कुछ नहीं करना है, अब इसको आपको एक बार घुमा के ढक्कन लगा देना है, बिल्कुल धीमी आंच में कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ढक्कन लगा दो। और जब आप ढक्कन खोलोगे ना तो देखना कितनी बढ़िया सब्जी बनके रेडी होगी। तो
ये देखो मैंने कहा था ना ऊपर पूरा ऑयल आ जाएगा जब तक आपको इसको पकाना है। तो ये देखो बहुत अच्छे से हमारी भाजी बन चुकी है, पाव हम ले आए हैं। अब आप चाहें तो इसको और ज़्यादा मैश कर सकते हो, बट थोड़ा थोड़ा सा सब्जियां आती हैं तो अच्छा लगता है, बिल्कुल ही लिक्विड ही अच्छा नहीं लगता। बड़ा जब आप सर्व करने लगो गरम गरम उसमें ही मक्खन भी डाल देना। एंड यहाँ देखो मैंने अनियन कट करके रख लिया है, अनियन, धनिया ये सब बाद में ऊपर से। तो ये देखो मैंने बना ली है हमारी भाजी, और खुशबू की तो मैं आपको बता ही नहीं सकती, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इस पर हरा धनिया डालूंगी, थोड़ा मक्खन डालूंगी और नींबू निचोड़ के प्याज डाल के बस खाने के लिए रेडी है। नहीं सखियों, मैंने तो कपड़े बदल लिए, 9 बजने वाले हैं, सिर्फ 10 मिनट बाकी 9 बजने में। चांद भी नहीं निकला, पति का भी कुछ अता पता नहीं है। और ये सब है ना उतार रही हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा अजीब अजीब हो रहा है, घबराहट जैसी हो रही है you know. आप लोगों का क्या हाल था Karwa Chauth पे?
मन पता है क्या कर रहा है कि ना कल ही ये वीडियो एडिट करके आप तक भेज दूँ। और पता है मज़े की बात, आज कोई वीडियो एडिट भी नहीं की है, आज रात भर बैठ के वीडियो एडिट भी करनी पड़ेगी। या तो मैं सोचूँ सुबह जल्दी उठ के वीडियो एडिट करूँगी, रात में नहीं करूँगी। तो क्योंकि पाव भाजी तो बनी हुई है, नाश्ते की इतनी टेंशन नहीं है। ये लोग पाव ले आएंगे और दोबारा पाव भाजी खा लेंगे नाश्ते में भी। पर अब नहीं हो रहा बहन, गर्मी से हालत ख़राब हो गई मेरी। तो बस अब अनूप का वेट कर रही हूँ, अनूप आ जाए तो मैं जल्दी से, ऐसा हो रहा है मैं कितना पानी पी जाऊँ, कितना पानी पी जाऊँ, मुझे ऐसा हो रहा है। चलो कपड़े चेंज कर लिया बहनों, यही बताना था आपसे। तो 9:30 हो गए सखियों, और अनूप टेरेस पे देख के आए हैं। चांद तो यहाँ पे 9 बजे ही दिखा रहा है, लेकिन ये जो बिल्डिंग बनी है ना, अनूप कह रहे हैं कि चांद इसके पीछे छुपा हुआ है तो नहीं दिख पाएगा, ऐसे ही तोड़ लो। मैंने कहा नहीं, एक बार ऑफिस फ़ोन करो, शायद उस वाले घर से बाहर दिख जाए तो। यार ये क्या बदतमीज़ी है, दिल्ली में सुबह से बारिश हो रही है और यहाँ पे ये बिल्डिंग खड़ी हुई, चांद नहीं देखेंगे तो व्रत कैसे टूटेगा बताओ भल्ला। ये कोई बात होती है?
बात होती है,
ये कोई बात होती है भल्ला? बोल दो ना एक बार।
मम्मी मर जाएगी तो मैं पानी नहीं दूंगा, बस पानी से ठीक हो जाएगा।
क्या करूँ, बहुत हालत ख़राब हो रही है, प्यास से मैं मरी जा रही हूँ, तो बहुत बुरा हाल हो रहा है।
माँ
क्या कह रहा है? हैं
भाई इधर से तो बिल्डिंग आ रही है, उधर से कोई चांद वांद दिख रहा है क्या? तो पूरा मंदिर दिख रहा है।
तो ये देखो सखियों, जब मैं छत पे गई घर की तो ये देखा कि इतनी बड़ी बिल्डिंग है, इसके पीछे कहीं चांद छुपा हुआ था और घर से दिख ही नहीं पा रहा था। तो फिर सोसाइटी के बच्चों ने बताया कि आंटी आप नेक्स्ट बिल्डिंग है ना जो हमारे घर के अगल बगल में, वहाँ पे जाके देखो, वहाँ आपको चांद दिख जाएगा। तो फिर <clears throat> मैं फटाफट अनूप के संग वहाँ गई। अब वहाँ गई तो क्या हुआ कि जैसे ही मैं पूजा करना शुरू करने लगी तो मैंने देखा कि मैं करवा भी नहीं लेके आई और मैं छन्नी भी नहीं लेके आई, मैं ऐसे ही आ गई। और जैसे ही मैं जोत जगा के बैठी ना, वैसे ही मैंने अनूप को बोला प्लीज़ आप घर जाओ, वो लेके आओ। अनूप वो सामान लेने गए तो शालू का फ़ोन आ गया कि दीदी प्लीज़ अगर आपके फ़ोन से चांद दिख रहा है तो हमें दिखा दो, क्योंकि दिल्ली में तो बारिश हो रही है और चांद नहीं देख पाएंगे, तो प्लीज़ आप वहाँ से दिखा दो। तो जैसे ही मैंने पूजा करी तो शालू का फ़ोन आ गया था, तो फिर मैं उसको वहाँ से चेतना और शालू का व्रत यहाँ मुंबई का चांद दिखा के तुड़वाया। और वहाँ से अनूप ने क्या किया, जल्दबाजी में दूध का छन्नी होता है ना ढकने वाला, वो लेके आ गए। तो इस बार का Karwa Chauth तो गजब ही मना सखियों।
तो ये देवी जी बेचारी भूल गई, भूख के मारे प्यास के मारे सुधबुध, और ये दोबारा 10 मिनट और एक्स्ट्रा लग गए। ये छन्नी और करवा रह गया, तो मैं इसे लेके जा रहा हूँ।
जाने दो बेटा, जाने दो, तो दिल्ली में बारिश हो रही है सखियों, तो ये देखो शालू लोगों को यहाँ से चांद दिखा के व्रत तोड़ा जा रहा है। ओ my God, बस बस।
ये हमारी बहनें रोड पे खुशबू खुशबू खुशबू, दीदी खुशबू आ रही है इसकी धूप की।
तो जैसे मैंने आपको बताया कि इस बार लाइफ में इतनी ज़्यादा व्यस्तता है हमारे कि बहुत सी चीज़ें भूल गई। मार्केट गई तो चांद देखने वाली छन्नी लाना भूल गई, अनूप को भेजा तो वो बेचारे दूध की छन्नी ले आए। तो और प्यास इतनी लग रही थी कि गिलास नहीं लाए थे अनूप, पूरा बॉटल ही ले आए थे। और वो भी बेचारे जब पिला रहे तो मेरे ब्रेसेस अटक रहे, तो मतलब वहाँ पे भी पूजा करते करते भी एक बार मैं अनूप के संग झगड़ पड़ी कि कैसे खिला रहे हो, कैसे पिला रहे हो। मेरी हालत प्यास से इतनी ख़राब हो रही थी ना सखियों कि मुझे पता ही नहीं कि मैं कैसे पूजा कर रही थी। इस बार पता नहीं मैं होश आवाज़ में ही नहीं थी, तो मैं बाद में चंदा मामा से पानी पुनी पी के माफ़ी मांग रही हूँ कि भगवान इस बार जैसा भी हो बस माफ़ करना। पूजा कर ली मैंने जैसे तैसे। और अनूप भी हंस रहे, राहुल भी हंस रहा है कि मैं कितना चिड़चिड़ चिड़चिड़ हो रही थी ना, मुझे प्यास के कारण मुझे ऐसा लग रहा था कब पूजा खत्म होना मैं पानी पी लूँ। इस बार पहली बार कुछ इस बार मेरे संग अजीब ही हुआ। तो बस पूजा कर ली सखियों, और इस बार सड़क में जाके हमारा Karwa Chauth का व्रत खोला मैंने। फिर इसके बाद गए घर पे और खाना पीना खाया।
ये रो यही सखियों तो रेडी है हमारे।
दीदी खाना तो आपको चाहिए बहन।
हाँ तो मैं खिलाऊंगी ना, पहले पाव भाजी प्लेट दिखाओ सखियों को भाई, जरा फोकस करो, फोकस फोकस पाव भाजी पे। कैसी लग रही है सखियों? बहुत ही मुझे देखने में यम्मी लग रही है। नमक नमक का मुझे कुछ नहीं पता है, बिना अंदाजे के बनाया है। चल तो पाव भाजी, चलो आज मीठा नहीं बनाया क्योंकि घेवर है सखियों। कैमरामैन हमारा बहुत ही डेडिकेशन के संग काम करता है। आओ बुढ़ो, आओ बुढ़ो, रिव्यू में ले जाऊंगी।
<laughs>
ओए जल्दी आ तू भी। पागलों की तरह मेहनत करो, इन लोग के ड्रामे नहीं खत्म होते।
हाँ हाँ हाँ
ले नींबू निचोड़ लो भाई पहले, नींबू बाद में निचोड़ना, पहले सब्जी खा के देख लो, नींबू बाद में निचोड़ना तो पता चला।
दीदी पहले दीदी सर
लो भाई सर खिला देंगे इन लोग की जिद है कि पहले खा लो एक बाइट।
एक बार नहीं,
बाबू एक मैं खा लूँ ना, बना लूँ।
बताओ कैसा बना है,
ये तो आप लोग ही बताओगे।
दीदी दीदी रिव्यूज आप देखो दीदी, दीदी दीदी क्या रिव्यूज है बहन?
कैसा बनाया मैंने?
रिव्यूज में बस इतना कहूँगी कि नमक परफेक्ट है, मुझे लग रहा था नमक कम या ज़्यादा ना हो जाए, नमक ठीक है बस। बाकी अभी ये लोग खाने वाले बताएंगे, अपनी हलवाई अपनी तारीफ नहीं करता भाई,
दीदी देखने में तो ऐसा लग रही है
और मेरा पति बताएगा पहले।
परफेक्ट है।
परफेक्ट है ना, मेरा भाई खाएगा। भाई के लिए तो लेट ही जाओ सखी हो, लेट ही जाओ, ये ना बोलेगा आज।
दीदी कम से कम बॉम्बे आने के बाद दीदी 4 से 5 दीदी 3-4 जगह दीदी हमने खाई थी पाव भाजी दीदी बट दीदी कसम से दीदी
हाँ हाँ घर की बेस्ट है।
दीदी इससे अच्छी बहन कोई नहीं लगी दीदी। हाँ दीदी करोड़ बाग में दीदी मेट्रो के नीचे ना बहन दीदी एक वो एक है दीदी
हाँ खाते हाँ खाते रहो। चल चलो खाओ, मैं ला रही हूँ बस, फिर मैं भी आ रही हूँ। बेटा ले आओ उसको इधर। हाँ बाबू यहाँ सुला दो, बहुत देर से पैरों पर है। हे सखियों, तो चलो मिलेंगे कल और एक नई दिनचर्या के साथ, तब तक love all, bye bye my beautiful सखियों। लब्बो बहुत सारा देखो कैसा पीला सा हो रहा है मौसम भी। तो पार्थू वहीं सो गया खा के पी के, बहुत नींद आ रही है और आज कोई एडिटिंग नहीं करी, तो देखो अभी हो रहे 11:20 और सुबह ले आया। सुला दे सुला दे सुला दे सुला दे भाई मेरी बेटी को।
इतनी प्यारी लागे से दीदी, प्यारी लागे से
रात को पता है मेरे ऊपर एकदम चढ़ के सो गया, मैं इतनी तेज चिल्लाई।
भाई।
हाँ पंखा चला दे बेटा। <laughs> चलो पार्थू सो चुका है, फोन को फेंको साइड में, पंखा चलाओ, चार्जर निकालो। मेरी बेटी छो गई, मेरी बेटी आज देखो कितनी।